जय मसीह के दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है सभोपदेशक की पुस्तक, उसका दूसरा अध्याय और उसका छब्बीसवां वचन। वचन कहता है, क्योंकि जो व्यक्ति उसकी दृष्टि में भला है उसको वो बुद्धि, ज्ञान और आनंद प्रदान करता है, परंतु पापी को उसने एकत्र करने तथा संग्रह करने का कार्य सौंपा है कि परमेश्वर उसे उस मनुष्य को दे जो उसकी दृष्टि में भला है। धन्यवाद पिता परमेश्वर, तू महान है पिता परमेश्वर, तूने हमें चुना है परमेश्वर, और तू कहता है जिसको मैंने चुना है वो मेरा पुत्र है। हालेलुया। इसलिए यीशु मसीह ने अपने चेलों से कहा कि तुम लोग जाओ, ना अपने साथ एक कमीज लेके जाना, ना कोई थैला लेके जाना, जाओ और यूं ही जाओ, परमेश्वर तुम्हारे साथ है और तुम अद्भुत आशीष पाओगे। तुम अपने शरीर की चिंता मत करो क्योंकि मैं तुम्हारे साथ हूं। हालेलुया। तुम क्या खाओगे, तुम क्या पहनोगे, तुम कहाँ रहोगे, इसकी चिंता मत करो। मेरे धर्म की, मेरी धार्मिकता की खोज करो, ये सारी चीजें तुम्हारे पीछे आएंगी। कैसे पीछे आएंगी? दोस्तों, ये वचन हमें बताता है कि परमेश्वर ने पापियों को धन एकत्र करने के लिए सौंपा है ताकि वो धन हम धर्मियों के काम आए। हालेलुया। परमेश्वर चाहता है, इसलिए परमेश्वर न्याय करता है क्योंकि परमेश्वर ने हमको चुना है और परमेश्वर चाहता है कि हम उसका आशीष पाएं, सुख पाएं। पतरस रात भर सेवा करता रहा, हालेलुया, लेकिन उनको मछलियां नहीं मिली, उसको मछलियां नहीं मिली, वो पसीना बहाता रहा। Praise the Lord, hallelujah. लेकिन जैसे ही उसने यीशु मसीह के कहे अनुसार जाल डाला, सारी मछलियां उसके जाल में आ गईं। कैसे आ गई? कैसे आ गई? क्योंकि मछलियों ने यीशु मसीह के वचनों को माना, यीशु मसीह की आज्ञा को माना। दोस्तों, जब आप परमेश्वर के चरणों में होते हैं, जब आप परमेश्वर का बन जाते हैं, जब परमेश्वर के धर्मी बन जाते हैं, उसके पुत्र बन जाते हैं, तो ये पूरी कायनात आपकी सेवा करती है, ये पूरी कायनात आपके साथ चलती है। पतरस को उस मछली के मुंह में सोने का सिक्का मिला क्योंकि वो परमेश्वर का बच्चा था, क्योंकि पतरस चुना हुआ था। हालेलुया। दोस्तों, अगर आप चुने हुए हैं, आप विश्वास करिए, और मैं जानता हूं कि जितने सुनने वाले हैं उनके जीवन में परमेश्वर काम करता है। मेरे जीवन में परमेश्वर ने बहुत काम किया है और मुझे कई बार, कई बार, कई बार मुझे मछली के मुंह में सिक्का मिला है। अलौकिक चमत्कार मेरे जीवन में हुआ है, क्योंकि अलौकिक चमत्कार परमेश्वर के द्वारा उनके जीवन में होते है, होता है जो अलौकिकता के कारण, अलौकिक कारणों के कारण, अलौकिक आशीषों के कारण अपने जीवन को बिताते हैं।
वो कैसे बिताते हैं आप? जब आप परमेश्वर के बन जाते हैं, जब परमेश्वर के हो जाते हैं। मिस्र से जब इजरायली निकले, 430 साल तक गुलामी की जिंदगी जी रहे थे, उनके पास कुछ नहीं था। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। लेकिन Bible बताती है हमें कि परमेश्वर ने उन मिस्रियों के मन में दया डाली, करुणा डाली, और इस्राएलियों ने जो जो मिस्रियों से मांगा, जितना सोना मांगा, जितनी चांदी मांगी, सब कुछ मिस्रियों को इस्राएलियों ने, मिस्रियों को, मिस्रियों ने दे दिया इस्राएलियों को। क्या लिखा हुआ है? निर्गमन 12 का 35 और 36। और इस्राएलियों ने मूसा के कहने अनुसार यह भी किया कि मिस्रियों से सोने चांदी के आभूषण और वस्त्र मांग लिए, और यहोवा ने उन लोगों को मिस्रियों की दृष्टि में ऐसा कृपा पात्र बना दिया कि जो कुछ उन्होंने मांगा वो मिस्रियों ने उन्हें दे दिया। इस प्रकार उन्होंने मिस्रियों को लूट लिया। दोस्तों, हम जब परमेश्वर के बन जाते हैं तो परमेश्वर हमारी रक्षा करता है, परमेश्वर हमारी सुधि लेता है और परमेश्वर हमारे जीवन को चलाता है। हमें अपने शरीर के लिए नहीं जीना है, हमें अपनी आत्मा के लिए जीना है। मैं सच कह रहा हूं दोस्तों, मैं तकरीबन 13 साल से परमेश्वर की सेवा करता हूं और बॉलीवुड का, मैं बॉलीवुड में था, 5 फिल्मों का हीरो था। मैंने सब कुछ छोड़ दिया। मैं कहीं कुछ सेवा के लिए कोई पैसा नहीं लेता हूं, लेकिन फिर भी मैं एक राजा की तरह, एक राजकुमार की तरह अपनी ज़िंदगी को बिताता हूं, क्योंकि परमेश्वर मेरी हर कमी घटी को पूरा करता है। वो मेरा चरवाहा है। दोस्तों, उस पर विश्वास करिए, उस पर विश्वास करिए और सेविकाई में आइए। पूरी तरीके से, संपूर्ण तरीके से 24 घंटे की सेविकाई में आइए, अपने आप को समर्पित करिए और देखिए परमेश्वर आपके जीवन को कैसे लेके जाता है, आपकी, आपके खर्चों को, आपके दिन, आपकी कमी घटी को कैसे पूरा करता है। मैं आपको बता नहीं सकता हूं कि जो मेरे साथ होता है, पल पल, क्षण क्षण मैं उसके आशीषों को, उसकी कृपा को अपने जीवन में देखता हूं। जब दूसरे भाई बहन मुझे, मुझे आशीष देते हैं, कृपा, मैं कुछ नहीं मांगता हूं, लेकिन परमेश्वर का अनुग्रह मुझ पर है, लोग आशीष देते हैं, सुख देते हैं। हालेलुया। तो दोस्तों, जब हम परमेश्वर के पूरी तरीके से बन जाते हैं, हाँ ये याद रखिए कि हमें पूरी तरीके से परमेश्वर का बनना है, आधा अधूरा नहीं। अगर आप नौकरी करते हैं और फिर भी ये काम करते हैं, अगर आप कुछ और करते हैं और फिर भी आप यीशु मसीह का काम करते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है, आप कर सकते हैं। लेकिन मैं समझता हूं कि जब परमेश्वर ने हमें चुना है तो हम अपने नहीं हैं, हम परमेश्वर के हैं और हमें परमेश्वर की ही सेवा करनी है, संपूर्ण मन से, संपूर्ण हृदय से, संपूर्ण आत्मा से, संपूर्ण शक्ति से। इसलिए दोस्तों, आइए हम प्रार्थना करते हैं और धन्यवाद देते हैं, क्योंकि पिता परमेश्वर हमारे साथ है और पिता परमेश्वर का अनुग्रह इतना है कि जब हम चलते हैं तो सारी कायनात हमें सपोर्ट करती है, सारी कायनात हमारे साथ है। हालेलुया। यहाँ तक कि पशु पक्षी सब, सब हमको, हमको, हमको साथ देते हैं, क्योंकि हम परमेश्वर के चरणों में समर्पित है। हालेलुया, हालेलुया। इसलिए हमें अपनी चिंता नहीं करनी है, हमें चिंता करनी है कि हमें दिन बिताना है तो, तो परमेश्वर की सेवा करते हुए। आज हमें, हमें परमेश्वर के किन आत्माओं से मिलना है, आज हमें कैसे परमेश्वर की सेवा करनी है, हमें अपने आप को समर्पित करना है प्रभु के चरणों में, क्योंकि प्रभु आने वाला है, बहुत निकट है यीशु मसीह का आना। इसलिए हमें अपने आप को समर्पित करना है। आइए हम प्रार्थना करते हैं। धन्यवाद देते हैं पिता परमेश्वर, तेरे पवित्र सामर्थ्य नाम में अद्भुत शिफा है परमेश्वर, तू अनुग्रहकारी है परमेश्वर, तू देने वाला है परमेश्वर, तू हमारी चिंता करने वाला है परमेश्वर, तू भूखों को परमेश्वर रोटी देता है, आंखों से आंसुओं को पोंछता है परमेश्वर, तू महान है, महान है, महान है। सुनने वाले हर भाई बहन के लिए आशीष, सुख और चंगाई मांगते हैं परमेश्वर, और तेरा आशीष और अनुग्रह मांगते हैं। समझ खोल परमेश्वर, बुद्धि खोल परमेश्वर, ताकि तेरा आशीष, तेरा अनुग्रह उन भाई बहनों के जीवन में काम करे और परमेश्वर तेरा राज्य बढ़े। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, प्रार्थना अपने सुनी और कबूल की है। मैंने, मैंने, मैंने।